Hello friends, welcome to our YouTube channel civil services dream. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग UPPCS 2021 की टेस्ट सीरीज़ का टेस्ट 50 सॉल्व करेंगे और इसमें हम environment के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन्हें डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। देखिए, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन में है, पराश्रव्य तरंगों के बारे में निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए। पराश्रव्य तरंगें अल्ट्रासोनिक अल्ट्रासोनिक वेव्स जो होती हैं उनके बारे में कुछ कथन यहाँ पे दिए गए हैं कि ये कीड़ों को नष्ट कर देती हैं, ये कपड़ों से धूल हटा करके उन्हें साफ कर सकती हैं, इनका उपयोग बीमारियों के उपचार के लिए किया जा सकता है और ये स्वचालित दरवाज़ों को नियंत्रित कर सकती हैं। तो नीचे जो कथन दिए गए इन्हीं के आधार पर हमें इसका आंसर देना है कि एक तथा दो सही है, तीन तथा चार सही है, एक दो तथा तीन सही है, या सभी यहाँ पे जितने भी दिए गए ऑप्शन वो सभी सही हैं। तो क्वेश्चन वन का करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन डी, सभी सही हैं। तो ये जो अल्ट्रासोनिक वेव्स होती हैं, पराश्रव्य तरंगे, इनका उपयोग कीड़ों को हटाने में भी किया जाता है, ठीक है, कपड़ों से धूल को हटा करके उन्हें साफ करने में भी किया जाता है और साथ ही साथ इनका कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जिनमें भी अल्ट्रासोनिक वेव्स जो होती हैं उनका यूज़ किया जाता है, ठीक है। और स्वचालित दरवाजे जो खुद से जो दरवाजे जो है स्वचालित जो दरवाजे होते हैं, ठीक है, और उनको कंट्रोल करने का काम भी पराश्रव्य तरंगे जो होती हैं इनका ही होता है। तो यहाँ पे चारों ही ऑप्शन इसके करेक्ट हैं। तो हमारा सही ऑप्शन है डी, सभी सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन टू में है, एक अंतरिक्ष यात्री अपने सहपाठी को चंद्रमा की सतह पर सुन नहीं सकता क्योंकि उत्पादित आवृत्ति ध्वनि आवृत्ति से अधिक होती है। जो ध्वनि जो है, ध्वनि की जो फ्रिक्वेंसी उत्पन्न की जा रही है, वहाँ पे जो फ्रिक्वेंसी होगी, जो जैसी भी फ्रिक्वेंसी वहाँ पे उत्पन्न की जा रही होगी, वह ध्वनि की जो फ्रिक्वेंसी उससे अधिक है, इस वजह से नहीं सुन पाते हैं। रात्रि में तापमान बहुत कम और दिन में अत्यधिक होता है, ये कारण है। ध्वनि प्रसारित करने का माध्यम नहीं है, ध्वनि का जो प्रसारण होना चाहिए उसके लिए जो मीडियम है वो वहाँ पे उपलब्ध नहीं है, या चंद्रमा की सतह पर कई क्रेटर यानी गड्ढे हैं, इस वजह से ऐसा है। तो देखिए क्वेश्चन टू का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी, ध्वनि प्रसारित करने का माध्यम नहीं होता है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो ध्वनि है, ठीक है, तो ध्वनि तरंगों को चलने के लिए मीडियम आवश्यक होता है, बिना मीडियम के ध्वनि तरंगें नहीं चल सकती। इसका एग्जाम्पल कि निर्वात में ध्वनि तरंगें नहीं चल सकती हैं। तो चंद्रमा पर वायुमंडल की उपस्थिति न होने की वजह से वहाँ पे जो अंतरिक्ष यात्री हैं वो चंद्रमा की सतह पर एक दूसरे को, मतलब उनके जो सहपाठी हैं वो एक दूसरे को नहीं सुन पा रहे। उसका कारण यही है क्योंकि वहाँ पे ध्वनि प्रसारित करने के लिए जो माध्यम है वो नहीं होता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number three. Question three में है वेटलैंड दिवस मनाया जाता है। वेटलैंड दिवस जो नमी वाली जो भूमि है तो उससे संबंधित ये एक दिवस है जो कब मनाया जाता है? दो फरवरी को, दो अप्रैल को, दो मई को या फिर दो मार्च को। तो क्वेश्चन थ्री का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, दो फरवरी को। वेटलैंड दिवस दो फरवरी को मनाया जाता है। विश्व आर्द्र भूमि दिवस, वेटलैंड दिवस को विश्व आर्द्र भूमि दिवस कहते हैं। ये प्रत्येक वर्ष दो फरवरी को उन्नीस सौ इकहत्तर उन्नीस सौ इकहत्तर को जो रामसर ईरान में हस्ताक्षरित आर्द्र भूमियों पर अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन हुआ था, उसके उपलक्ष्य में ये हर दो फरवरी को ये मनाया जाता है आर्द्र भूमि दिवस, विश्व आर्द्र भूमि दिवस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन फोर में है ईपीए का पूर्ण रूप है। ईपीए जो है इसका फुल फॉर्म क्या है? Environmental pollution agency, environmental prohibition agency, environmental protection agency या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन फोर का करेक्ट आंसर है option C, environmental protection agency. EPA का जो फुल फॉर्म है वो होता है environmental protection agency. Next question, next question है क्वेश्चन नंबर फाइव। इसमें है निम्नलिखित में कौन स्ववासन संरक्षण रणनीति का उदाहरण नहीं है? ठीक है, जो सेल्फ हैबिटाट वाली जो संरक्षण रणनीति है इसका उदाहरण कौन सा नहीं है? जैवमंडल आगार, वनस्पतिक बाग, राष्ट्रीय उद्यान या फिर पवित्र उपवन। तो क्वेश्चन फाइव का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, वनस्पतिक बाग। देखिए होता क्या है, स्ववासन संरक्षण क्या होता है? जीवों का उनके प्राकृतिक आवास में जो नेचुरल हैबिटाट होता है उसमें संरक्षण प्रदान करना ही स्ववासन या इन सीटू इसे कहेंगे या फिर सेल्फ हैबिटाट इसे कहेंगे, वो जो है स्ववासन संरक्षण कहलाता है। ठीक है, जबकि यहाँ पे जैसे जीन बैंक है, ऊतक संवर्धन है, ऊतक संवर्धन केंद्र है, वनस्पतिक उद्यान है, ठीक है, चिड़ियाघर है और जो है एक्सवे सॉरी एक्वेरियम है आदि, ये सब जो है कुछ ऐसे जो है तरीके हैं बाह्य वासन के, जिसे एक्सीटू बोलते हैं, ये बाह्य वासन संरक्षण कहलाता है। तो उसी में ही वनस्पतिक बाग जो है वो इसी के अंतर्गत आता है। स्ववासन संरक्षण रणनीति का उदाहरण वनस्पतिक बाग नहीं है क्योंकि ये किसमें आता है, बाह्य वासन में आता है। बाकी सब इसके ऑप्शंस हैं, क्योंकि बाकी सब में नेचुरल हैबिटाट की बात की जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन सिक्स में है ड्यूगोंग नामक समुद्री जीव जो कि विलोपन की कगार पर है वह क्या है? ऑप्शंस हैं उभयचर, बोनी फिश, शार्क या स्तनधारी।
तो क्वेश्चन सिक्स का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, स्तनधारी यानी मैमल्स। ड्यूगोंग एक विशाल समुद्री स्तनधारी जीव है, मैमल है, जो कि विलोपन की कगार पर है। ठीक है, आगे देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें है निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए। पहला कथन है, भारत में रेड पांडा प्राकृतिक रूप से केवल पश्चिमी हिमालय में पाया जाता है। दूसरा है, भारत में स्लो लोरिस उत्तर पूर्व के सघन वनों में रहता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है या है? ठीक है, तो इसमें केवल एक सही है, केवल दो सही है, एक और दो दोनों सही है, ना तो एक सही है और ना ही दो सही है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन सेवन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी, केवल दो सही है। तो इसमें कुछ जो सेकंड वाला स्टेटमेंट है वो सही है कि भारत में जो स्लो लोरिस है वो उत्तर पूर्व के सघन वनों में रहता है। देखिए, भारत में जो स्लो लोरिस है, ठीक है, ये मुख्यतः उत्तर पूर्वी राज्यों, यहाँ पे कहा गया ना उत्तर पूर्व के सघन वनों में, तो उत्तर पूर्वी जो राज्य हैं जैसे कि असम है, अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड है, मिजोरम है, आदि जगहों पर ये पाया जाता है। आदि जगहों पे जो सघन वन है वहाँ पे ये पाया जाता है। और इसमें फर्स्ट वाला जो इसमें कहा गया है वो गलत है, क्योंकि इसमें ये क्या कहा गया है, भारत में रेड पांडा प्राकृतिक रूप से केवल पश्चिमी हिमालय में पाया जाता है। भारत में जो रेड पांडा है वो प्राकृतिक रूप से उत्तर पूर्वी भारत में, उत्तर पूर्वी भारत के या जो है जो उप हिमालयी क्षेत्र हैं उनमें पाया जाता है। सिर्फ केवल वर्ल्ड जो है वो यहाँ पे सही नहीं होगा कि पश्चिमी हिमालय जो बात की गई है, ठीक है, उत्तर पूर्वी और जो है उप हिमालयी जो क्षेत्र हैं उनमें पाया जाता है। मुख्य रूप से उप हिमालयी क्षेत्र में सिक्किम आ जाएगा, पश्चिम बंगाल और अरुणाचल प्रदेश आ जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए हमारा जो फर्स्ट वाला है वो गलत होगा, तो केवल दो सेकंड वाला जो स्टेटमेंट है वो एकदम सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट, इसमें है ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय अवस्थित है। ऑप्शन हैं कैनबरा में, एम्स्टर्डम में, ओटावा में या फिर नागासाकी में। तो क्वेश्चन एट का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, एम्स्टर्डम में। एम्स्टर्डम ग्रीन पीस इंटरनेशनल एक गैर सरकारी पर्यावरण संगठन है और इसका मुख्यालय नीदरलैंड का जो एम्स्टर्डम है उसमें स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नाइन में कहा गया है कि निम्न में से कौन पर्यावरण संतुलन के संरक्षण से संबंधित है। तो यहाँ पे चार नीतियाँ दी गई हैं, वन नीति, पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, औद्योगिक नीति और शिक्षा नीति। तो इसमें ये कहा गया है कि नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए कि एक तथा दो में बात कही गई है पर्यावरण संतुलन संरक्षण की, दो तथा तीन में, एक, दो तथा तीन में या सभी चारों में।
तो क्वेश्चन नाइन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, सभी चारों। देखिएगा यहाँ पे कि जो पर्यावरण संतुलन के संरक्षण में अगर प्रत्यक्ष रूप से बात की जाए, प्रत्यक्षता अगर कोई रिलेटेड है तो वो उससे संबंधित है वन नीति और पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम। ये प्रत्यक्ष रूप से ये दोनों ही सम्मिलित हैं, ठीक है, इसमें। लेकिन यहाँ पे जो कहा गया औद्योगिक नीति और शिक्षा नीति, तो ये जो औद्योगिक नीति और शिक्षा नीति, इसमें भी पर्यावरणीय जो मुद्दे हैं, जो दृष्टिकोण हैं, उनको शामिल किया गया है। जो नई शिक्षा नीति आई है उसमें स्पेशली इसके जो पर्यावरण से संबंधित जो मुद्दे हैं उनके सब्जेक्ट को पूरा इसमें रखा गया है, ठीक है। तो ये चारों ही इससे संबंधित हैं। लास्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें है राष्ट्रीय उद्यानों में आनुवंशिक विविधता का रखरखाव किया जाता है। ऑप्शन हैं इन सीटू संरक्षण के द्वारा, एक्स सीटू संरक्षण द्वारा, जीन पूल द्वारा या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन टेन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, इन सीटू संरक्षण द्वारा। राष्ट्रीय उद्यानों तथा वन्यजीव अभ्यारण्य जो हैं उनमें इन सीटू संरक्षण के द्वारा आनुवंशिक विविधता का रखरखाव किया जाता है। इन सीटू जो संरक्षण है उसमें जीवों या वनस्पतियों का संरक्षण उनकी जो मूल प्राकृतिक आवास है उन्हीं में ही किया जाता है। हम लोग ने इसके बारे में थोड़ा सा पहले भी डिस्कस किया था कि जब हम नेचुरल जो हैबिटाट है उसमें अगर किसी भी प्रजाति, किसी भी वनस्पति या किसी भी जंतु का अगर हम संरक्षण कर रहे होते हैं तो, तो वो इन सीटू कहलाता है। और वही अगर जो है बाहर से अगर कोई जो है तरीका हम यूज़ कर रहे हैं या बाहर का environment जो आर्टिफिशियली environment क्रिएट कर रहे हैं तो वो एक्स सीटू कहलाता है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हमारा इन सीटू संरक्षण द्वारा है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो हमारी यहीं पे ही एंड होती है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.